अस्सलाम वालेकुम and welcome back to cooking time channel. कैसे हैं सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे और ख़ुश तो हो ही गए होंगे इतना प्यारा सा केक देख के और इतना खूबसूरत और इतना आउटस्टैंडिंग और आउट क्लास फ़र्स्ट क्लास किस्म का केक लेके आई हूँ मैं आज आपके लिए। चलिए जी स्टार्ट करते हैं। ये मेरे पास वही वाला स्पंज है जिसकी मैंने रेसिपी अब पहले अपलोड की है। अगर आप लोगों ने नहीं वॉच की तो मैं उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और मैं बना रही हूँ वनीला चॉकलेट मिक्स कॉम्बिनेशन में एक केक बना रही हूँ। और इस तरह से हम केक को टू लेयर में कट कर लेंगे। और अगर आप चाहते हैं कि केक की अच्छी सी कटिंग हो जाए तो उसके लिए जो है वो आप स्लेटेड नाइफ़ यूज़ कीजिएगा, या जो ब्रेड वाली नाइफ़ होती है जिसको ब्रेड नाइफ़ बोलते हैं, या जो दंदानेदार नाइफ़ होती है बड़ी वाली, ठीक है, आप उससे कट करेंगे तो बहुत अच्छे से कटिंग इसकी हो जाएगी। और अगर आपके पास केक को लेवल करने वाला जो है टूल होता है प्रॉपर, अगर वो है तो वो सबसे बेस्ट है, आप उससे भी कर सकते हैं। और ये देखिए मैंने इसके टू पार्ट्स कर लिए थे, सारे क्रम्स वगैरह हटा देंगे। और यहाँ पर मैंने ले ली है जी इसकी आइसिंग करने के लिए चिल्ड वाली whipping cream. अच्छी तरह से चिल्ड होनी चाहिए, आपको देख के बाउल आइडिया हो रहा होगा कि कितनी चिल्ड है मेरी क्रीम। इसको बहुत ज़्यादा ठंडा करना ज़रूरी है, फिर इसकी अच्छी सी पीक्स बनती हैं। और इसको थोड़ा सा चॉकलेटी सा फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ cocoa powder. अगर आप नहीं लाइक करते तो आप मत डालिए, ये टोटल जो है वो ऑप्शनल है, आपकी लाइक पे डिपेंड करता है कि किस तरह का आप लाइक करते हैं, आप उस हिसाब से इसको बना सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैं कम्बिनेशन में केक बना रही हूँ चॉकलेट और वनीला में, तो इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा cocoa powder ऐड कर दूँगी। अगर आपको cocoa powder नहीं पसंद तो आप मत डालिएगा, क्योंकि मैं किसी को गिफ्ट कर रही थी तो उनकी यही डिमांड थी कि कम्बिनेशन में हो चॉकलेट वनीला और बीच में जो है वो थोड़े से Pineapple के चंक्स भी हों। अब हम क्रीम को अच्छी तरह से बीट कर लेंगे। इतना बीट करेंगे कि इसकी स्टिफ से पीक्स बन जानी चाहिए। और whipping cream जब विप हो जाए उसको चेक करने का तरीका ये होता है कि बाउल को हम उल्टा करेंगे तो क्रीम हमारी गिरे ना, it means हमारी क्रीम जो है वो अच्छी तरह से विप हो चुकी है। ये देखिए यहाँ पर हमारी क्रीम जो है वो फ्लफ़ी होना स्टार्ट हो गई है। और ये देखें ज़रा, मैं अभी विस्क हटा रही हूँ, ये देखें, ये देखें पीक्स इसकी किस तरह से बन रही हैं। इसका मतलब है हमारी क्रीम अच्छी तरह से विप हो चुकी है। अब हम इसको हटा देंगे बीटर को। और ये देखें मैं स्पैचुला पे लेके आपको थोड़ी सी क्रीम चेक करवा रही हूँ।
ये देखें, बिल्कुल भी नहीं गिर रही, मैंने स्पैचुला को उल्टा कर दिया है, ये देखें। अब केक की आइसिंग स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर एक केक बोर्ड ले लिया है, आप प्लेट भी यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है केक बोर्ड हो। और इसके ऊपर थोड़ी सी हम क्रीम अप्लाई कर देंगे ताकि केक हमारा अच्छी तरह से इसके ऊपर स्टिक हो जाए, वो गिरे ना। ये देखें, यहाँ पर ऐसे मैंने एक स्लाइस रख दिया केक का और अब हम इसको सोक कर लेंगे अच्छी तरह से। ये सोकिंग सिरप जो है वो मेरे पास जो टिन में पाइनएप्पल आता है उसके अंदर जो सिरप होता है मैं उसी से इसको सोक कर रही हूँ। आप इसको शुगर सिरप या मिल्क वगैरह किसी भी चीज़ के साथ आप इसको सोक कर सकते हैं। अच्छी तरह से हमने इसको सोक करना है ताकि सॉफ्ट सा हो जाए। आप इसको कंडेंस मिल्क और मिल्क जो होता है चाय वाला उसको मिक्स करके भी इसको सोक कर सकते हैं, उससे भी बहुत मज़े का टेस्ट आता है। और ये देखें केक हमारा अच्छी तरह से एक स्लाइस सोक हो गया था। अब हम इसके ऊपर फिर से क्रीम अप्लाई कर देंगे और इवनली इसको हम स्प्रेड कर देंगे। जितनी क्रीम आप लाइक करते हैं आप उस हिसाब से बना लें। घर पे चीज़ बनाने का यही तो फ़ायदा होता है, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हम उसको बना सकते हैं। अच्छी तरह से इवनली हम इसको स्प्रेड कर देंगे। और अब मैं इसके ऊपर ऐड कर दूंगी पाइनएप्पल के चंक्स, इसकी FILLING कर दूंगी पाइनएप्पल के साथ। ये जो टिन में आते हैं मैंने वो वाला यूज़ किया, आप इसकी जगह पर कॉकटेल वगैरह कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। जो चीज़ आप लाइक करते हैं आप इसमें फ़्रेश फ्रूट भी ऐड कर सकते हैं। और जितनी FILLING आपको पसंद होगी आप उस हिसाब से कर सकते हैं। और फिर से इसके ऊपर क्रीम अप्लाई करेंगे। कुछ लोग जो हैं वो क्रीम के अंदर ही चंक्स को मिक्स करके लगा देते हैं, लेकिन इस तरह से मैं लगाती हूँ। आप लोगों की मर्ज़ी है, जिस तरह से आप लगाना पसंद करें आप लगा सकते हैं। और फिर से हम जो केक का दूसरा स्लाइस था उसको भी ऊपर रखेंगे और हाथ की मदद से हल्का सा उसको प्रेस कर देंगे। और फिर से हम वही वाला प्रोसेस अपना रिपीट करेंगे, इसको भी सोक कर लेंगे अच्छी तरह से। वही वाला जो पाइनएप्पल का सिरप था उसी से मैं इसको भी सोक कर रही हूँ। अच्छी तरह से इसको सोक करेंगे। और ये देखिए अब मैं इसके क्रम्स जो हैं उसको थोड़ा सा क्रीम लगा के लॉक कर दूँगी इधर ही, ताकि ज़्यादा ना निकलें। और केक की आइसिंग करने से पहले इसके जो किनारे होते हैं, इसके जो एजेस होते हैं उनको अच्छी तरह से कवर कर लेना चाहिए, क्योंकि फिर क्रम्स वगैरह नहीं निकलते। और मैं इसके ऊपर बिल्कुल फाइनली क्रीम अप्लाई नहीं करूँगी, क्योंकि मैं इसके ऊपर जो है choclate ganache बना के उसके फ्लावर्स बनाऊँगी। और बस इसको मैं क्रम्स लॉक करने के लिए बस हल्की हल्की सी क्रीम इसके ऊपर अप्लाई करूँगी। और ये मैंने जो है वे ये वन cup क्रीम ली थी, whipping cream, और टू टेबल स्पून मैंने इसमें cocoa powder ऐड किया था। आप इसमें जो है वो चॉकलेट भी हल्की सी ऐड कर सकते हैं इसको चॉकलेटी फ्लेवर देने के लिए, लेकिन मैंने इसमें जो है वो cocoa powder ऐड किया था। अच्छी तरह से बोर्ड को हम क्लीन कर देंगे और इसको थोड़ी देर के लिए हम फ्रिज में रख देंगे ताकि ये अच्छी तरह से ठंडा हो जाए। मीनवाइल हम अपनी गनाश रेडी कर लेते हैं।
मैं यहाँ पर ले रही हूँ मिल्क कंपाउंड चॉकलेट जो होती है, आप इसमें डार्क चॉकलेट या सेमी स्वीट कुछ भी ऐड कर सकते हैं जिस तरह की आप लाइक करते हैं। मुझे थोड़ा सा इसका स्वीट टेस्ट चाहिए था तो इसलिए मैं इसमें मिल्क चॉकलेट ऐड करूँगी। चॉकलेट को अच्छी तरह से हम कट कर लेंगे और फिर हम इसको मेल्ट करेंगे। और चॉकलेट को जल्दी मेल्ट करने के लिए मैं इसको छोटे छोटे चंक्स में काट रही हूँ ताकि जल्दी जल्दी से ये हमारी चॉकलेट मेल्ट हो जाए। आप इसको माइक्रोवेव में भी मेल्ट कर सकते हैं और इसको डबल बॉयलर पर भी आप इसको मेल्ट कर सकते हैं। ये लें जी, ये छोटे छोटे से पीसीस हमने कर लिए हैं इसके। अब हम इसको एक बाउल में ऐड कर देंगे जिसमें हमने इसको मेल्ट करना है। और अगर आप चाहें तो इसी तरह से बाउल को जो है वो थर्टी थर्टी सेकेंड्स करके आप माइक्रोवेव में भी मेल्ट कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर डबल बॉयलर पे कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने एक पैन में पानी ले लिया है। पानी को हमने बॉयल नहीं करना बिल्कुल भी, और ना ही हमारा जो बाउल है जिसके अंदर हम चॉकलेट डालेंगे उसको भी जो पानी के सरफेस से ऊपर ही रहना चाहिए, पानी को टच नहीं करना चाहिए उसको। और यहाँ से और जो है पानी उसको जस्ट स्टीमिंग पॉइंट पे आना चाहिए, जस्ट उसको सिमर होना चाहिए। ये देखिए हल्का हल्का सा पानी नीचे से सिमर हो रहा है, हल्के हल्के से बबल बनने स्टार्ट हो जाएंगे तो हम उसके ऊपर अपना बाउल रख सकते हैं और इसको हम यहाँ पर मेल्ट कर लेंगे। ये देखें इस तरह से। और ये देखें जी चॉकलेट हमारी अच्छी तरह से मेल्ट होना स्टार्ट हो गई है। बस हम इसमें स्पैचुला चलाते रहेंगे और जो किनारों पे लग जाती है उसको भी हम बीच में ऐड कर देंगे और चॉकलेट हमारी डन हो गई है बिल्कुल। ये देखें किस तरह से मेल्ट हो गई है, लिक्विड हो गई है। और यहाँ पर मैंने फिर से एक पैन ले लिया है, उसके अंदर मैं whipping cream ऐड करूँगी और इसको अच्छी तरह से हमने जस्ट गर्म करना है, बॉयल नहीं करना है इसको, अच्छी तरह से जस्ट गर्म करना है। इतना गर्म करना है कि इसकी साइड्स पे जब बबल्स आना स्टार्ट हो जाएंगे, बॉइलिंग पॉइंट पे पहुंच ही जाएगी, लेकिन बॉयल नहीं करना, तो फिर हम इसका फ्लेम जो है वो ऑफ़ कर देंगे। ये देखें इस तरह से बबल्स आना स्टार्ट हो गए हैं। बस हमें इसी तरह से चाहिए, उसको हमने फुल बॉयल नहीं करना। और फिर अब हम इसकी फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और इसको स्टोव पर से हटा देंगे। और गरम-गरम जो क्रीम है उसको हम चॉकलेट के अंदर ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि अगर क्रीम जो है उसको अलग से गर्म करके अंदर डालना था तो उसी के अंदर चॉकलेट भी ऐड करके गनाश रेडी की जा सकती थी, लेकिन जो है वो मैं चॉकलेट ज़्यादा डाल रही थी और क्रीम कम।
ऐड की और इसलिए मैंने इन दोनों को इस तरह से किया, अलग अलग दोनों को गरम किया और अच्छी तरह से फिर दोनों को मिक्सअप कर देंगे। विस्क चलाकर हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और अगर आपको लगे कि ये थोड़ा लिक्विड रह गया है तो आपने इसको कुछ भी नहीं करना, इसको आपने छोड़ देना है। अगर आप एसी में वर्क कर रहे हैं, एसी रूम में, तो आप ये वैसे ही तीन से चार मिनट में अपनी जो है वो कंसिस्टेंसी बिल्कुल सेट कर लेगी। और अगर आपको ज़्यादा जल्दी चाहिए तो आप इसको तीन से चार मिनट के लिए जो है वो फ्रिज में रख सकते हैं, उससे जो है ये अच्छी तरह से अपनी कंसिस्टेंसी सेट कर लेगी। और ये देखिए ये बहुत लिक्विड लग रही है अभी, लेकिन मैं इसको छोड़ दूँगी यहाँ पर पाँच से सात मिनट के लिए। और ये देखिए पाँच से सात मिनट के बाद ये अच्छी तरह से ठंडी हो चुकी है। अब हम इसको विप कर लेंगे अच्छी तरह से। अच्छी तरह से हम इन, हम इसको विप करेंगे। ये देखें ये अपनी कंसिस्टेंसी खुद ही सेट कर लेगी। हम, हमें इस तरह की चाहिए कि हम उसको जो है वो पाइपिंग बैग में डाल के उसके फ्लावर्स बना सकें। आपने इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना। और ये देखें ये रेडी हो गई है। बस इसके ठंडा होने का इंतज़ार करना है। इसको बिल्कुल अच्छी तरह से ठंडा करके फिर उसके बाद हमने इसको विप करना है। अगर हम इसको गरम गरम को विप करेंगे तो ये बिल्कुल भी सेट नहीं होगी, ये लिक्विड सी रह जाएगी, हम फिर इसके फ्लावर नहीं बना सकेंगे। ये देखें जिस तरह की मुझे चाहिए थी बिल्कुल वैसी है। अब हम इसको एक पाइपिंग बैग में डाल के इसके फ्लावर्स बना लेंगे। ये देखें इस तरह से फ्लावर नोज़ल लेके तो इसके साथ हम इसके फ्लावर्स बना लेंगे, ऐसे गोल गोल घुमा के इस तरह से। आप किसी भी डिज़ाइन में इसको लगा सकते हैं, आप वैसे सिंपल भी इसको अप्लाई कर सकते हैं ऊपर, जिस तरह आप चाहते हैं, जैसे आपकी मर्ज़ी हो, जैसे आप लाइक करते हैं आप उस हिसाब से इसको बना सकते हैं। और इसी तरह से हम फ्लावर बनाते बनाते इसको सारा साइड से कवर कर देंगे। आप चाहें तो बड़े बड़े फ्लावर्स भी बना सकते हैं, लेकिन मैं ज़रा छोटे वाले बना रही हूँ। ये देखिए मैंने सेकंड लाइन स्टार्ट कर दी है। अच्छी तरह से इसको ऐसे ही बना लेंगे, लेकिन आपने मेक श्योर करना है कि केक भी बिल्कुल ठंडा होना चाहिए, फिर उसके बाद आपको इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिलने वाला है। ये देखें इस तरह से। और इसको टॉप में, ये सेंटर में जो मैंने छोड़ दिया है ये मैं बिल्कुल ऐसे ही रहने दूँगी। इसके ऊपर मैं जो है टॉप इसका fondant से बनाऊँगी। और ये देखें ये बस कंप्लीट हो गया है। अब बस मैं इसको ऐसे ही फ्रिज में रख दूँगी फिर से, ताकि ये अच्छी तरह से ठंडा ही रहे। और अब हम अपनी fondant की जो टॉपिंग है उसको रेडी कर लेते हैं। ये मैं ले रही हूँ fondant, आप वाइट कलर का लेके उसमें कलर्स भी ऐड कर सकते हैं, अगर आपके पास कलर्ड हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने रेड, ब्लैक और वाइट लिया है और ये ब्लू कलर है, food colour, और ये कुछ मेरे पास अल्फ़ाबेट्स हैं और बाकी टूल्स हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा वाइट कलर का ले लिया है। अब मैं इसके अंदर ब्लू कलर ऐड करूँगी। ये मेरे पास विल्टन का ब्लू कलर है।
और अच्छी तरह से हम इसको मिक्स करके इसका ब्लू कलर रेडी कर लेंगे। और ये देखिए हमारा कितना प्यारा सा ब्लू कलर रेडी हो गया है। आपने इसको अच्छी तरह से मिक्सअप कर लेना है और फ़ौरन फ़ौरन इसको हम यूज़ नहीं करेंगे, कुछ भी इससे हम नहीं बनाएंगे, इसको हम थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे, फिर उसके बाद हम इसको यूज़ करेंगे। हाँ जी, तो यहाँ पर दस मिनट हो चुके थे। अब हम इसको अच्छी तरह से रोल आउट कर लेंगे और इसको मैं कट कर लूँगी। मैं इसकी शर्ट बना रही हूँ, आपने स्टार्ट में देख लिया होगा कि मैं इसका क्या बनाने वाली हूँ। और ये मैं पिज़्ज़ा कटर लेके इसके साथ इसके साइड सारी कट कर लूँगी अच्छी तरह से। इसको इवनली इस तरह से शेप दे दूँगी इसको रेक्टेंगल शेप में। और ये हम रख देंगे साइड पे। और इसके ऊपर जो है वो हम एक पॉकेट लगाएंगे ब्लू कलर की और इसके ऊपर जो है वो मैं एक टाई लगाऊंगी और एक कॉलर लगाऊंगी इसका। इसको भी रोल आउट कर लेंगे। ये जो नीचे इसके वाइट वाइट नज़र आ रहा है आपको फ्लोर टाइप, ये मैंने कॉर्नफ्लोर ऐड किया था इसके अंदर हल्का सा, ताकि ये स्टिक ना हो, रोलिंग पिन और जो शीट है उसके साथ स्टिक ना हो। और यहाँ पर जो है वो मैं इसके ऊपर इस तरह से डिज़ाइन बना लूँगी, जैसे स्टिचिंग हुई हुई होती है, बिल्कुल ऐसे लग रहा है। और पॉकेट हमारी रेडी हो गई है। अब मैं यहाँ पर इसका कॉलर रेडी कर लूँगी। बस इसको इस तरह से आपने रोल आउट कर लेना है और बाद में इसको हम कट करके शेप दे देंगे। और ये देखें इसके किनारे मैं हटा रही हूँ क्योंकि ये इसको मैंने फ़ोल्ड करना था, इसलिए मैंने इसको थोड़ा जो है वो थिन लेयर रख के इसकी इसको मैंने रोल आउट किया है। और अब हम इसको कॉलर की शेप दे देंगे। और ये देखें इस तरह से करके हम इसको राउंड कर देंगे और फिर उसी के ऊपर ले जा के रख देंगे। और ये मैं बना रही हूँ यहाँ पर टाई, और मैं बना रही हूँ वाइट और ब्लू और रेड लाइनिंग में, ठीक है। वाइट उसकी बेस होगी, रेड और ब्लू उसकी लाइनिंग में बनाऊंगी इस तरह से। इस तरह से छोटे छोटे से बॉल्स बना लिए हैं। हल्का सा मैंने उसके ऊपर कॉर्नफ्लोर डस्ट कर लिया, बिल्कुल हल्का सा। ये देखा है आपने कितना हल्का किया है मैंने। बस जैसे इसको इस तरह से स्ट्रिप इसकी बना के तो हम इसके साथ रखते जाएंगे इस तरह से। ये बहुत इजी है, आपने ज़रूर ट्राई करना। और देखा होगा आपने स्टार्ट में कितनी प्यारी शक्ल इसकी निकल के आई है। एक्चुअली ये बॉय के लिए बना रही थी मैं, ठीक है, बॉय के लिए, मैन के लिए। तो ये इस तरह से हम बना था, बना सकते हैं। इसको फादर्स डे पे भी बना सकते हैं, हम इसको बर्थडे पे भी बना सकते हैं। और इस तरह से फिर मैं इसको कट कर दूंगी थोड़ा सा हल्का सा टेढ़ा करके। और ये देखें इस तरह से टाई की शेप दे देंगे हम इसको। आप किसी भी कलर में कोई भी डिज़ाइन बना के इसको बना सकते हैं। ये जस्ट आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको किस तरह से क्रिएट करते हैं। बस ये इसको खूबसूरत लगना चाहिए।
इस तरह से हम इसकी कटिंग कर देंगे। ये देखें, और ये देखिए मैंने टाई रेडी करके इधर रख दी है सेट करके इसको। तो लेकिन ये मुझे थोड़ी सी ना बड़ी लग रही थी, तो फिर मैंने बाद में इसको ना फिर से इसकी कटिंग की है थोड़ी सी। और ये मैंने पानी ले लिया इसको स्टिक करने के लिए, अभी जस्ट वैसे ही रखी हुई थी चीज़ें। हल्का सा इसके नीचे पानी लगाएंगे ताकि ये अच्छी तरह से एक दूसरे के साथ स्टिक हो जाएं। ये देखें इस तरह से। और फिर हम इसी तरह से जो है वो कॉलर के नीचे भी लगा देंगे। ये देखें इस तरह से लगा के इसको स्टिक कर देंगे। पानी ज़्यादा नहीं लगाना, आपने ब्रश लेके हल्का सा छोटा सा तो उसके साथ इसको करना है। ये देखें टाई मैंने रेडी कर ली थी, लेकिन मुझे थोड़ी सी इसकी ना थोड़ी बड़ी लग रही थी, फिर मैंने इसको ना फिर से जाके कटिंग किया था जब मैं उसको केक के ऊपर डेकोरेट करने लगी थी तो। और यहाँ पर जो है वो हम हैप्पी बर्थडे के कुछ अल्फ़ाबेट्स हैं वो कट कर लेंगे। ये भी मैंने रेड कलर का fondant रोल आउट कर लिया था, आप किसी भी कलर से कर सकते हैं, मैं इसको रेड से कर रही थी। और ये देखिए इस तरह मैं हैप्पी बर्थडे पूरा नहीं लिखूंगी, एच बी डी लिखूंगी। और ये देखिए अल्फ़ाबेट्स हमारे कितनी अच्छी तरह से निकल रहे हैं, बिल्कुल इस तरह से। और ये कुछ इस तरह के टूल्स थे, कुकी कटर्स थे ये मेरे पास, ये मैंने उसके साथ इस तरह से इसको कर दिया है। और ये है जी मेरे पास हार्ट शेप, इसको भी हम कट कर लेंगे इसी तरह। और इसको जो है ये रेडी हो गया है। अब हम इसको ड्राई होने के लिए रख देंगे चार से पाँच घंटे के लिए, ताकि ये हल्का सा ड्राई हो जाए, क्योंकि हमारे केक के ऊपर जो है वो हमने क्रीम अप्लाई की हुई है, इसके ऊपर हम इसको रखेंगे, फ्रिज में रखेंगे तो ये थोड़ा सा मॉइस्चर आ जाएगा इसके लिए, इसलिए इसको ड्राई करना थोड़ा सा ज़रूरी है। और ये देखिए जी इसके नीचे प्लेट के अंदर जो वाइट वाइट आपको नज़र आ रहा है गोल वाला, ये जो है ये वाला, ये भी मैंने वाइट fondant से ही बना लिया था। ये मैंने इसीलिए नहीं दिखाया था, ये जस्ट इसका मैंने एक सर्कल बनाया था, इस तरह से क्रीम को कवर कर लिया था। और फिर हल्का सा पानी इसके नीचे लगा के ब्रश के साथ और इसके ऊपर जो है वो मैंने इसको स्टिक कर दिया था। ये देखें यही इसका तरीका होता है। अगर आप पूरा fondant केक बनाते हैं तो वो भी इसी तरह से हम स्टिक करते हैं, अगर आपका टॉप जस्ट fondant है तो वो भी इसी तरह से होता है। ये देखें जी ये रेडी हो गया है हैप्पी बर्थडे डैड। और ये जो है ये मैं एक हार्ट रख दूँगी इसके साथ, आप किसी भी तरह से इसको डेकोरेट कर सकते हैं। ये देखें कितना नाइसली डन हो गया, बहुत प्यारा लग रहा है। और यहाँ पर आकर मैंने टाई को हल्का सा कट कर दिया था, ऊपर से उठाया नहीं था, वैसे साइड से मैंने इसको कट कर दिया था। ये देखें अभी मुझे जो है वो प्यारी लग रही, पहले मुझे थोड़ी बड़ी लग रही थी। ये देखें मैंने लेंथ नहीं इसकी कम की थी, बस जस्ट इसको साइड से मैंने हल्का सा कट कर दिया था। और ये रेडी हो गया जी हमारा केक। I hope आपको बहुत पसंद आया होगा। चलें जी मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।